नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Tanvi Singh अपने channel Eternal Edusense classes for Sanskrit में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। आज की क्लास में हम लेकर आए हैं KVS 2022-23 TGT, PGT और PRT के लिए Current Affairs की दूसरी क्लास, जिसमें हम 100 क्वेश्चंस को देखेंगे, वो भी फटाफट। इसमें राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, खेलकूद, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, पर्यावरण आदि जितने भी सेगमेंट होते हैं Current Affairs के, उनके मिले जुले प्रश्न आपको यहाँ पे मिलेंगे। पिछली क्लास में हमने 100 क्वेश्चंस को सॉल्व करा दिया था। वो 100 क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनको भी जाकर देख लीजिएगा। और उसी क्रम में हम आज दूसरी क्लास लेकर आए हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो चलिए ज्यादा समय न नष्ट करते हुए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, Current Affairs 2। तो यहाँ पे अब हम देखेंगे 100 क्वेश्चंस को राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख घटनाएं एवं मुद्दों पर। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा, 3 से 7 जनवरी 2023 के मध्य 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस आयोजित होगी। तो ये आयोजित होगी RTM Nagpur university, Nagpur, Maharashtra में। अगला है, सितंबर 2022 में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई द्वारा देश भर में बाल यौन शोषण सामग्री के खिलाफ चलाए गए ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन मेघ चक्र। अगला है, सितंबर 2022 में केंद्र सरकार द्वारा फार्मा मार्केटिंग प्रैक्टिसेस की समीक्षा हेतु एक 5 सदस्यीय समिति का गठन किया गया। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पाल की अध्यक्षता में। अगला प्रश्न है, सितंबर 2022 में भारतीय नौसेना के लिए ड्राइविंग सपोर्ट वे, वेसल्स निस्तार और निपुण लॉन्च किया गया। इसे निर्मित किया गया हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड विशाखापत्तनम द्वारा। अगला है, सितंबर 2022 में केंद्र सरकार द्वारा गठित किरीट पारिख समिति संबंधित है घरेलू स्तर पर उत्पादित गैस के मौजूदा मूल्य निर्धारण फार्मूला की समीक्षा हेतु। अगला है, सितंबर 2022 में भारत के पहले वानिकी वन विश्वविद्यालय को स्थापित करने की घोषणा की गई तेलंगाना में। अगला है, 19 से 22 सितंबर 2022 के मध्य तीसरा ग्लोबल फिनटेक महोत्सव 2022 आयोजित हुआ मुंबई में। अगला है, 23 सितंबर 2022 को संपूर्ण विश्व में सांकेतिक भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। इसका मुख्य विषय था सांकेतिक भाषाएं हमें एकजुट करती हैं।
अगला है सितंबर 2022 में केंद्र सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम आरईसी लिमिटेड को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया। इसके बाद अब देश में कुल महारत्न कंपनियों की संख्या हो गई है बारह। अगला है सितंबर 2022 में भारत के स्वास्थ्य पहल भारत उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल आईएचसीआई को सम्मानित किया गया। संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार 2022 UNA UN inter agency task force और प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल पर WHO special programme पुरस्कार से। अगला है सितंबर 2022 में देश के सबसे बड़े रबर डैम का लोकार्पण किया गया, गया बिहार में फल्गु नदी पर यह बना है। अगला है सितंबर 2022 में देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश बना अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अगला है 14 से 15 सितंबर 2022 के मध्य दूसरा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 2022 आयोजित हुआ सूरत, गुजरात में। 11 से 17 सितंबर 2022 के मध्य भारत जापान द्विपक्षीय सामुद्रिक अभ्यास का छठा संस्करण जीमेक्स 2022 आयोजित हुआ अंडमान सागर एवं बंगाल की खाड़ी में। सितंबर 2022 में भारत का पहला लिथियम सेल उत्पादन संयंत्र स्थापित किया गया तिरुपति, आंध्र प्रदेश में। सितंबर 2022 में राष्ट्रीय सहकारिता नीति दस्तावेज का प्रारूप तैयार करने हेतु एक राष्ट्रीय समिति का गठन पूर्व केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभाकर प्रभु की अध्यक्षता में। अगला है 30 अगस्त से 7 सितंबर 2022 के मध्य गुआम तट एवं दक्षिण चीन सागर में आयोजित नोबेल रेवन 2022 है। जापान, यूएसए तथा कनाडा की नौसेनाओं के बीच एक त्रिपक्षीय अभ्यास। जून 2022 में पहली भारत गौरव रेलगाड़ी शुरू हुई कोयम्बटूर उत्तर तमिलनाडु से साई नगर शिरडी महाराष्ट्र। 5 मई 2022 को परिसीमन आयोग द्वारा केंद्र शासित प्रदेश के लिए परिसीमन आदेश को अंतिम रूप दिया गया जम्मू और कश्मीर। फरवरी 2022 में राष्ट्रीय single window clearance system NSWS के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बना जम्मू और कश्मीर। अब परीक्षा की दृष्टि से ये इंपॉर्टेंट चीजें इनको देख लेनी है। सितंबर 2022 में भारतीय थल सेना तथा भारतीय वायुसेना के बीच संयुक्त अभ्यास गगन स्ट्राइक आयोजित हुआ पंजाब में।
10 से 11 सितंबर 2022 के मध्य पहला केंद्र राज्य विज्ञान सम्मेलन 2022 आयोजित हुआ साइंस सिटी अहमदाबाद गुजरात में। सितंबर 2022 में जारी प्रेस विज्ञप्ति पीआईबी के अनुसार देश की पहली राष्ट्रीय समुद्री धरोहर परिसर का निर्माण किया जा रहा है लोथल गुजरात में। आगे देखेंगे, दिसंबर 2021 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विवाह हेतु महिलाओं की न्यूनतम आयु को रखने का प्रस्ताव की मंजूरी दी है। कितने वर्ष? 21 वर्ष। ये पूछेगा एग्जाम में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 14 जून 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सशस्त्र बलों में सेवा हेतु भारतीय युवाओं के लिए एक आकर्षक भर्ती योजना को मंजूरी प्रदान की। इस योजना का नाम है अग्निपथ। 28 मई 2022 को विश्व के पहले नैनो यूरिया तरल संयंत्र का उद्घाटन किया गया इफ्को कलोल गुजरात में। मई 2022 में विश्व की सबसे बड़ी फिल्म पुनरुद्धार परियोजना का शुभारंभ किया गया भारत में। मई 2022 में पुरानी पेंशन योजना की बहाली को अधिसूचित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया छत्तीसगढ़। कौन सा जिला आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत योजना के तहत 100% घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला है? 27 अप्रैल 2022 को सांबा जम्मू कश्मीर। 12 दिवसीय हुनर हाट का आयोजन कहाँ किया गया? 16 से 27 अप्रैल 2022 में मुंबई में। यह, यह इस कार्यक्रम का कौन सा संस्करण है? 40वां। अब अगला प्रश्न है, 24 अप्रैल 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 500 किलोवाट के सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया गया पल्ली गांव जम्मू एवं कश्मीर। ये आप ध्यान रखिएगा, आपसे पूरे एक साल का करंट अफेयर पूछता है हर एग्जाम में, तो आपको 2022 का और 23 तो अभी स्टार्ट हुआ है, तो 2022 का पूरा तैयार करके जाना है। अप्रैल 2022 में प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही पर नजर रखने हेतु विकसित की गई प्रणाली है माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम। अप्रैल 2022 में हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बना है जामताड़ा झारखंड। फरवरी 2022 में भारत का वह सुरंग जो विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में Guinness book of world record में दर्ज कर लिया गया है अटल टनल। 5 फरवरी 2022 में संत श्री रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ इक्वालिटी समता मूर्ति की स्थापना कहाँ की गई है? हैदराबाद में।
बैठी हुई मुद्रा में विश्व की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। सितंबर 2022 में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ द्वारा वर्ष 2022-23 के लिए एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित हुआ वाराणसी, उत्तर प्रदेश। 7 सितंबर 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने शिक्षा से संबंधित योजना को मंजूरी दी है। PM Shri schools, PM school for rising India योजना एक केंद्र प्रायोजित योजना है। अगला है सितंबर 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक के मार्ग का उद्घाटन किया। इसका नाम है कर्तव्य पथ, पहले राजपथ था। 8 सितंबर 2022 में दूसरा भारत जापान टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद 2022 आयोजित हुआ टोक्यो, जापान में। जनवरी 2022 में दो, जनवरी 2022 में द्वारा दवाओं की होम डिलीवरी के लिए योजना शुरू की गई, सेहत योजना। सेहत का पूरा नाम क्या है? Services e health assistance and tele consultation. तो इसको आप लोगों टेली कंसल्टेशन। सेहत का फुल फॉर्म है services e health assistance and tele consultation. 7 जनवरी 2022 को जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कोच्चि, केरल। 6 जनवरी 2022 को पाँच सौ बहत्तर किलोमीटर लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का उद्घाटन शिलान्यास किया गया उत्तर प्रदेश में। लाभान्वित होने वाले जिले हैं इससे कौशाम्बी, अयोध्या तथा बस्ती। तो राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना में लाभान्वित होगा कौशाम्बी, अयोध्या और बस्ती। ये आप लोगों को हो सकता है मिलाने के लिए दे दे, एक कोई गलत दे दे। पेंशन भोगियों के लिए जीवन प्रमाण पत्र के सत्यापन हेतु डिजिटल सेवा लागू करने वाला देश का पहला राज्य है ओडिशी। 21 जुलाई 2022 को नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2021 में शीर्ष पांच बड़े राज्य हैं क्रमशः कर्नाटक, तेलंगाना, हरियाणा, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। बड़े राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान है सातवां। 7 जून 2022 को जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021-22 के अनुसार बड़े राज्यों में शीर्ष स्थान पर है तमिलनाडु। 30 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उद्यमी भारत कार्यक्रम के अवसर पर योजना की शुरुआत की, RAP rising and acceleration MSME performance. परीक्षा दृष्टि के लिए देख लीजिए, Atal ranking of institution on innovation achievement जारी किया जाता है केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा। सुशासन सूचकांक जीजीआई 2021 जारी किया गया 25 दिसंबर 2021 को।
इस सूचकांक को तैयार किया गया प्रशासनिक सुधार एवं लोक शिकायत विभाग द्वारा। यह सूचकांक केंद्रित है न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन। सुशासन दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 25 दिसंबर को। पूर्व प्रधानमंत्री जिनकी जयंती पर सुशासन दिवस मनाया जाता है अटल बिहारी वाजपेयी। अगला है 12 से 17 जून 2022 के मध्य विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन किया गया जिनेवा, स्विट्जरलैंड। बिहार, झारखंड एवं उत्तर प्रदेश में गरीब जनसंख्या का प्रतिशत है क्रमशः इक्यावन दशमलव fifty one point nine one प्रतिशत, forty two point one six प्रतिशत और thirty seven point seven nine प्रतिशत। तो बिहार में है fifty one point nine one, Jharkhand में है forty two point one six, Uttar Pradesh में है thirty seven point seven nine। ये गरीब जनसंख्या का प्रतिशत है। बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार सबसे कम गरीब राज्यों के शीर्ष तीन राज्य, क्रमशः सबसे कम गरीब केरल 0.71 परसेंट, गोवा 3.76 परसेंट व सिक्किम 3.82 परसेंट। बजट 2022-23 के अनुसार वर्ष 2022-23 में करों के योगदान का क्रम क्या है? क्रमशः वस्तु एवं सेवा कर, फिर है निगम कर, फिर है आयकर, फिर है केंद्रीय उत्पाद शुल्क और फिर है सीमा शुल्क। बजट 2022-23 के अनुसार केंद्र सरकार की कुल 100 प्रतिशत प्राप्ति में से सर्वाधिक हिस्सेदारी वाली शीर्ष चार मदें कौन सी हैं? क्रमशः उधार एवं अन्य देयताएं 35 परसेंट, जीएसटी सोलह परसेंट, निगम कर 15 परसेंट, आयकर 15 प्रतिशत। देश अमृत महोत्सव मनाते हुए किस काल में प्रवेश कर चुका है? अमृत काल में। वर्तमान में देश Bharat at the rate seventy five पर है। 25 वर्षों बाद भारत कहाँ पहुंचेगा? भारत एट द रेट हंड्रेड पर। 17 जून 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा पेमेंट्स विजन 2025 जारी किया गया। इसका मुख्य विषय क्या है? ई भुगतान सभी के लिए, सभी जगह, हर समय। ये है परीक्षा दृष्टि। अप्रैल 2022 में ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग्स में शीर्ष स्थान प्राप्त किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अप्रैल 2022 में वैश्विक आयुष निवेश एवं नवाचार शिखर सम्मेलन 2022 global AYUSH investment and innovation summit 2022 का आयोजन किया गया गांधीनगर, गुजरात में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च भारत के प्रथम डेयरी सामुदायिक रेडियो स्टेशन का नाम है दूधवाणी। दिसंबर 2021 में आत्मनिर्भर हस्त शिल्पकार योजना पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय के अंतर्गत है। नवंबर 2021 में प्रथम राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक को जारी किया गया नीति आयोग ने। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार शीर्ष तीन गरीब राज्य हैं, पहला है बिहार, फिर है झारखंड, फिर है उत्तर प्रदेश।
आगे है, हाल ही में पर्यावरणीय सामाजिक एवं शासन ईएसजी संबंधित मामलों की सलाहकार समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया? मई 2022 नवनीत मुनोत। कौन सा नियो बैंकिंग स्टार्टअप भारत का सौवां यूनिकॉर्न बन गया? मई 2022 ओपन। यह किस शहर में स्थित है? Bengaluru. Bombay stock exchange BSE ने किसको अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है? मई 2022 में आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर एस एस मुंद्रा को। किसने विश्व के पहले क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड को लॉन्च किया? अप्रैल 2022 में नेक्सो एवं मास्टर कार्ड ने। आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका की credit rating credit agency Fitch द्वारा कितनी कर दी गई है? 13 अप्रैल 2022 सी। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा नीति आयोग के फिनटेक ओपन समिट का शुभारंभ किया गया? फरवरी 2022 अश्विनी वैष्णव। CRISIL की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीडीपी वित्त वर्ष 2023 में कितने प्रतिशत तक बढ़ने की उम्मीद है? फरवरी 2022 में 7.8 प्रतिशत। किसने digital platform Spice Exchange India launch किया? जनवरी 2022 एचडीएफसी बैंक एवं स्पाइस बोर्ड इंडिया ने। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण International Financial Services Centres Authority IFSCA ने बीमा पेशेवरों की क्षमता निर्माण के लिए किसके साथ समझौता किया? जनवरी 2022 में भारतीय बीमा संस्थान इंश्योरेंस इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। किस पेमेंट बैंक को अनुसूचित बैंक का दर्जा प्राप्त हुआ है? जनवरी 2022 में एयरटेल पेमेंट्स बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक ने फिनटेक के लिए कौन सा नया विभाग बनाया? जनवरी 2022 में फिनटेक विभाग। फिनटेक विभाग का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? अजय कुमार चौधरी को। किसने डोर स्टेप बिल भुगतान सेवा शुरू की है? दिसंबर 2021 में इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक और एनपीसीआई। एनपीसीआई का पूर्ण रूप क्या है? National Payments Corporation of India. किस बैंक ने असम कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए 112 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? दिसंबर 2021 में एशियाई विकास बैंक। आरबीआई ने किस बैंक को अप्रत्यक्ष कर एकत्र करने के लिए अधिकृत किया है? दिसंबर 2021 में आरबीएल बैंक। अगला है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक को अनुसूचित बैंक का दर्जा दिया है? दिसंबर 2021 में पेटीएम पेमेंट्स बैंक। 21 से 23 अगस्त 2022 के मध्य 11वीं राष्ट्रीय बीज कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? राजमाता विजय राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर। 8 अगस्त 2022 को कहाँ पर इंडो इसराइल Indo Indo Israel centre of excellence for vegetables का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शिलान्यास किया गया चंदौली, उत्तर प्रदेश। फिर है 28 जुलाई 2022 को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसका शुभारंभ किया? ग्यारहवीं कृषि संगणना 21-22। तमिलनाडु के किस उत्पाद को अक्टूबर 2021 में जीआई टैग प्रदान किया गया? कन्याकुमारी लौंग को। पालघर महाराष्ट्र में उत्पादित किस चावल को जीआई टैग प्रदान किया गया? वड़ा कोलम चावल को। वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार भारत का विश्व में बाजरे के निर्यात में कौन सा स्थान है? फरवरी 2022 पांचवा। किस बैंक ने ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट शुरू किया है? दिसंबर 2021 इंडसइंड बैंक। राष्ट्रीय खाद्य तेल ऑयल पॉम मिशन पर व्यापार शिखर सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित हुआ? 28 दिसंबर 2021 हैदराबाद। मई 2022 में उत्तर भारत के प्रथम औद्योगिक जैव प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? घट्टी, कठुआ जिला, जम्मू एवं कश्मीर। वर्ष 2021 में भारत किस देश का पांचवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है? जनवरी 2022 में ब्राजील। ऑक्सफैम इंडिया रिपोर्ट्स के अनुसार वर्ष 2021 में भारत में कितने नए अरबपति बने हैं? जनवरी 2022 में बताया गया ये 40। तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू वाली विश्व की पहली कंपनी कौन सी बनी है? जनवरी 2022 एप्पल। किस मंत्रालय ने कोयला दर्पण पोर्टल लॉन्च किया है? जनवरी 2022 कोयला मंत्रालय। गेल इंडिया लिमिटेड ने किस राज्य में बायो एथेनॉल संयंत्र स्थापित करने के लिए समझौता किया है? दिसंबर 2021 गुजरात। 13 नवंबर 2021 को भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय द्वारा निजी क्षेत्र द्वारा संचालित पहली रक्षा निर्माण इकाई का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तर प्रदेश रक्षा औद्योगिक गलियारा यूपीडीआईसी लखनऊ में। चर्चा में रहा टेली नीलापुरम अंतर्राष्ट्रीय पक्षी अभयारण्य किस राज्य में है? जनवरी 2022 आंध्र प्रदेश। भारत के किस टाइगर रिजर्व को प्रतिष्ठित टी इंटू टू पुरस्कार प्राप्त हुआ जन पच्चीस जनवरी दो हज़ार बाईस में? Sathyamangalam tiger reserve. India state of forest report ISFR 2021 किसने जारी किया? तेरह जनवरी 2022 केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने। भारत में पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस किस राज्य में बनाया गया? जनवरी 2022 केरल में।
शिरोमणि महाराणा प्रताप की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? 24 मई 2022 प्रताप इंटरनेशनल स्कूल, कानपुर। प्रतिमा का अनावरण किसके द्वारा किया गया? राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश गुजरात मैत्री दिवस कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया गया? 23 मई 2022 गोमती नगर, लखनऊ। उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की जा रही है? 12 मई 2022 वाराणसी। इस तरह के पहले केंद्र की स्थापना कहाँ की गई थी? 16 अप्रैल 2022 भुवनेश्वर में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भगीरथी पर्यटक आवास गृह का लोकार्पण कहाँ किया है? 5 मई 2022 हरिद्वार में। इस आवास गृह का निर्माण किसके द्वारा किया गया? उत्तर प्रदेश के पर्यटन विभाग द्वारा। मैं गंगा बोल रही पुस्तक तथा स्पर्श गंगा गीत के लेखक कौन है? डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। इस पुस्तक व गीत का विमोचन किसके द्वारा किया गया? मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड। मुख्यमंत्री के सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारियों को पेंशन का पारदर्शी और परेशानी मुक्त वितरण सुनिश्चित करने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई? 1 मई 2022 को ई पेंशन। 16 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के जालौन जिले की उरई तहसील के कैथेरी गांव से किसका उद्घाटन किया? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का। इसकी कुल लंबाई है दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सात जीरो किलोमीटर। इस एक्सप्रेसवे का प्रारंभ स्थान है भरतकूप चित्रकूट। एक्सप्रेसवे का समाप्ति स्थान है कुदरैल इटावा। इस एक्सप्रेसवे में शामिल जिले हैं चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, जालौन, औरैया और इटावा। ये इतना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई, इसका प्रारंभ कहाँ से होगा, इसकी समाप्ति कहाँ से होगी और इसमें कौन-कौन से जिले आते हैं, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, जालौन, औरैया और इटावा, ये छांटने के लिए एग्जाम में दे देता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आर्यावर्त एमआरआई सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया? 28 अप्रैल 2022 को गोरखपुर में। अब परीक्षा दृष्टि से देख लीजिए कौन-कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है। राज्य सरकार ने प्रदेश के लिए, राज्य सरकार ने प्रदेश के किस शहर में, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र एनसीडीसी की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है? अप्रैल 2022 लखनऊ में। जीईएम पोर्टल से की गई खरीदारी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री द्वारा मुख्यमंत्री आरोग्य मेला का शुभारंभ कहाँ से किया गया? 10 अप्रैल 2022 गोरखपुर से। यूपी का ये प्रश्न है सारा। यह मेला प्रदेश के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयोजित किया जाएगा प्रत्येक रविवार को।
मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान का शुभारंभ कहाँ से किया? 4 अप्रैल 2022 श्रावस्ती से। Champions of change delta ranking CCDR March 2022 के अनुसार कृषि और जल संसाधन क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के किस ज़िले ने दूसरा स्थान हासिल किया है? अप्रैल 2022 चित्रकूट ने। वैक्यूम आधारित सीवरेज अपनाने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? अप्रैल 2022 आगरा, उत्तर प्रदेश। अगला है, उत्तर प्रदेश में छह टीबी रोगियों को गोद लेने के कार्यक्रम में किन जिलों ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? क्रमशः गाजियाबाद, लखनऊ, प्रयागराज, बुलंदशहर तथा गोरखपुर। मुख्यमंत्री ने दृष्ट दृष्टि स्त्री अध्ययन केंद्र पुणे की किस पुस्तक का लोकार्पण किया? 23 अप्रैल 2022 को नारित्व की भारतीय अवधारणा। इंडिया स्मार्ट सिटीज़ अवार्ड प्रतियोगिता I S A C 2020 में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? 18 से 20 अप्रैल 2022 उत्तर प्रदेश। वाराणसी ने विषय जल एवं स्मार्ट सिटीज़ लीडरशिप पुरस्कार श्रेणी में कौन सा स्थान हासिल किया? क्रमशः पहला एवं दूसरा। राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक राउंड फ़र्स्ट में उत्तर प्रदेश को किस श्रेणी में शामिल किया गया? 11 अप्रैल 2022 को लक्ष्य प्राप्त करता। इस सूचकांक में प्रदेश ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? तेरहवां 41.0 स्कोर। तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार समारोह में उत्तर प्रदेश को कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ? 29 मार्च 2022 को पहला। प्रदेश को यह पहला पुरस्कार किस श्रेणी में दिया गया? सर्वश्रेष्ठ राज्य। उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ ज़िले का प्रथम पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश को। उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ गाँव पंचायत का तीसरा पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? बलुआ, वाराणसी, उत्तर प्रदेश। 24 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर अमृता हॉस्पिटल का उद्घाटन किया? फरीदाबाद। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। 10 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां स्थित सेकेंड जनरेशन एथेनॉल प्लांट राष्ट्र को समर्पित किया? पानीपत, हरियाणा। 29 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री द्वारा गुजरात के किस शहर में स्थित Gujarat international finance tech city में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज का शुभारंभ किया गया? गांधीनगर, गुजरात। जुलाई 2022 को कौन सा राज्य व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस को इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला भारत का पहला राज्य बना? हिमाचल प्रदेश।
तेरह जुलाई 2022 को स्पेस स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मॉस ने किस शहर में थ्री प्रिंटेड रॉकेट इंजन बनाने हेतु देश का पहला निजी कारखाना खोला? चेन्नई। योग कार्यक्रम योग प्रभा कहाँ आयोजित हुआ? अप्रैल 2022 सफदरजंग हवाई अड्डा, नई दिल्ली। इसे भारत सरकार के किस मंत्रालय ने आयोजित किया? नागर विमानन मंत्रालय। देश का दूसरा वानिकी कॉलेज कहाँ स्थापित किया जा रहा है? 18 जनवरी 2022 मुंगेर, बिहार में। विश्व के सबसे बड़े कट डायमंड द एनिग्मा का अनावरण पहली बार कहाँ किया गया? 18 जनवरी 2022 दुबई में। द एनिग्मा कट डायमंड को और किस नाम से जाना जाता है? The black diamond. T fifteen बाघिन किस उद्यान से संबंधित थी, जिसका हाल ही में निधन हो गया? जनवरी 2022 पेंच राष्ट्रीय उद्यान, मध्य प्रदेश। टी फिफ्टीन बाघिन को अन्य किन नामों से जाना जाता है? कालर वाली, माताराम, सुपर मोम। इन्फिनिटी ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया? जनवरी 2022 दुबई में। किस राज्य सरकार द्वारा भारत के पहले हेली हब की स्थापना की घोषणा की गई? जनवरी 2022 में हरियाणा सरकार। इसकी स्थापना कहाँ की जाएगी? गुरुग्राम, हरियाणा। भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन फ्री गांव कौन सा बनेगा? कुबलंगी, केरल। तो ये थे आपके हंड्रेड क्वेश्चन, आप इनको देख लीजिएगा। हम जल्द ही अगला वीडियो लेकर उपस्थित होंगे, तब तक आप इस वीडियो को देखिए और इसकी पिछली वीडियो भी देख लीजिएगा। मैंने कंप्यूटर का एनसीईआरटी सार संग्रह भी अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है, उसको भी आप लोग जाकर देख लीजिएगा। तो क्लास कैसी लगी आप इसको ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और आपको किसी भी तरह का आ, कोई हेल्प चाहिए तो उसको भी हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।